अब में नारेसन का दूसरा हम बन चुका है कि अब अब तीसरा बनाने जा रहे हैं कि तो अगर पहला भाग नहीं देखे उसको देख लिए पहला नियम उसमें है दूसरा नीयम उसमें है हम पीसरा नियम बताने जा रहा है हरका से दूसरा नियम हम एक दो एक्जाबोल हम दे रहेते हैं जैसे यह यह नहीं की राम सेड़ तू हर कामा इनोड़ी कामा यू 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 वाज गोईं तू स्कूल राम सेड़ माने राम ने कहा तू हर माने उससे राम ने उससे कहा यू वाज गोईंग तू स्कूल तूम स्कूल जा रहे थे देखिए हम इसका एक सूत्र हम लिखाए हैं वीडियो वन में देख लीजिएगा एक सो तेस बटे संग और फर्स परसन क्या होता है आई और वी फर्स परसन है सेकंड परसन क्या है यू है अब थर्ड परसन क्या है ही सी इट दे अ क्यों ने में ने क्यों नाम यह थर्ड परसन है तो पहने का मतलत राम से राम ने कहा तू हर मारे उससे यू वाज गोईंग टू स्कूल तूम स्कूल जा रहे थे देखें डॉरिशन इसको इन डारेट और चेंज कर ने से पहले हम यह देखेंगे जो यह हमारा रिपोर्टेट श्पीच है यह किस से प्राम हो कि आ अब देकर हैं यह रिपोर्टेटिज इनी करता से प्राण से अगर करता से प्राम है है तो हम क्या करेंगे अब यहां देखिäm करता से फ्रारम है और रिपोर्टिंग निंग्स वेंक कर्म है जैसा कि हमने आंगर सेड़ निंग है कि में गर्म है और यदि रिपोर्टिंग वर्व में कर्म रहेगा तो समझ लेना कि सेड़ और कामा के बीच में कुछ ना कुछ लिखा है इसका मतलब कि सेड़ और कामा के बीच में जो लिखा है यह हमारा कर्मेनी की रिपोर्टिंग वर्व का आपजिक्ट है तो जब कभी तुम्हारे सामने एकसी सीन आती है कि रिपोर्टेड स्पीच करता से प्रारम हो और रिपोर्टिंग उबर में कर्म हो तो हम क्या करते हैं राम सेड को टोल्ड में बलन देते हैं और टी ओ को हम नहीं लिखते हैं उसकी आगे वाले सब्दों को उतार लेते हैं कामा इन्वर्टेड कामा हटाने के लिए अब हम किसका प्रयोग करेंगे तो हमने कई बार कहा है या दिरिपोर्टेड स्पीच करता से प्रारम होता है तो हम comma in order comma हटाने के लिए हमें सा dad का ही प्रियूब करते हैं तो हाँ तो हमें बताया है कि अगर comma in order comma जब भं जाए तो नहीं रूट जा अब देखा कि reported speech का करता क्या है अब यहां हमने देखा कि reported speech का करता you है अब क्यों सा person है अब हम देख रहे हैं यह जो है वो सिकंड परसन है अब देखिए अगर रिपोर्टेड स्पीच का करता यदि सिकंड परसन है तो उसको हम बदेंगे किस के अंसार उसको बदेंगे देखिए रिपोर्टेड स्पीच का करता सिकंड परसन है अगर रिपोर्टेड स्पीच का कर कर्ण के अब्सार बदलेंगे तो यहां विपोटेंगे कर्ट के अमसार बदलेंगे इसको बदलेंगे कर्ण के अमसार निया आप यहां तो यह सी सी अब यह नहीं रिपोर्टेड स्पीच के करता को बदलने के बाद केवल एक इस्टेप और है उसी का और ध्यान देदीजिए बस केवल वो है टेंस अब देखिए रिपोर्टेड स्पीच का करता ही नहीं सफस्टेंस में है यू वाज गोइंटू स्कूल मदब कि जिस संटेंस में वाज या वेयर हो और उसमें क्रिया के सफ़ार में आई एंजि का हो तो हम समझ लेंगे ये पाश्ट कांटी नोंच नक्टिनस है पास्ट काल्ती इन्वेस्टेस की पहिचान क्या है, उसमें सहाय क्रिया या तो वाज लिखी रहेगी, या तो बेयर लिखी रहेगी, और उसके आगे जो क्रिया लिखी रहेगी, उसमें आई इंजी लगा रहेगा, अब देखे इसमें वज लिखा हुआ है उसके आगे जो पिरिया लिखी है उसमें ING लगा हुआ है इसका मतलब कि ये Past 104 अन्युवंश्टेंस में है अब बात आती है कि Past कान की इन वेश्टेंस किस देन्स में बगलनीं जो नियाम है जो हम पार्ट वण में बताए है उसकी अंसार पास्ट कान की देट लूं को पारे संगे आई-श्रॉँर calm बगन देंगे कहने काम अगर तुम्हारे सामने कभी ऐसी सीन आती है कि हम के enfrent कि जो डारेक्ट में है उसमें रिपोर्टेड स्पीज का साहिक लिए वाज है उसमें अगर मदब नाए किसमें पाज परकेंट का इनुए स्टेंस में उसमें क्या कर देते हैं वाज की जगा पर हैड बीन लिख देते हैं कि वाज या बेर अगर वाज लिखा रहेगा तो हैड बीन कर देंगे बेर लिखा रहेगा तो हैड बीन कर देंगे बाकी वही पूरा हम उतार लेते हैं कि अधाँ कि कुछ बठ्चे हमारे सोचते होंगी कई मतलब काहवरे पूरा उदाल बिनिया क्योंकि अगर प्रजन परफ्यक्ष का अगर हम परफ्यक्ष में बदलेंगे ओभी कंटीनुवस तो चाहें जो भी कांटीन लिखा रहेगा उस उसमें आई-धी लगा रहेगा तो जीुक्त सबेंगें उसका लियम क्या है उसमें साही whispering आए टो चुन्स का सभश represented क sinners क्रिय लटेंगे नंगें और पिर इन की ओसमें क्या आगे जो भी क्रिया लिखी जाती है पहली बार तो फर्स फार में रहेगा और उसमें ing लगा रहेगा तो वही इसमें पहले से ही ing लगा है इसलिए हमने कोई परिवर्टर नहीं किया इसको उतार लिया हमने नमबर दो नमबर दो है जिसे i said i बाने मैंने said बाने कहा to him मैंने उसे कहा कामा इनोटेड कामा we यहनिकी i said मैंने कहा to him उनसे we read a book i said to him कामा इनोटे कामा we read a book आप देखी दर यहनिकी अब हमारा reported speech कार्ता से प्रारंध है अगर reported speech का अग्टा से प्रारंध हो और reporting वर्व में कर्म हो तो हम क्या करते हैं said को said को topled में बगद देते हैं out to to को हडा देते हैं उसके आगे वाले सब्द को उतार लेते हैं अब कामा इंवर्डिट का महटाने के लिए दैड का प्रियोग करेंगे अब दैड का प्रियोग क्यों करेंगे अब देखेंगे कि रिपोर्टेड स्पीच का करता क्या है रिपोर्टेड स्पीच का करता वी है अब वी जो है किस नहीं कौन सा परसन है अब हमने देखा वी जो है फस्परसन है अब फस्परसन अब देखें किस के अंसार बदलेगा तो रिपोर्टेड को करता करता क्या है यहां आई है तो वी की जगा पर इसको हमाई को लिख देंगे तो वी की जगा पर आई हो लिख देंगे जब हमाई जैंगे एक उसका में कौन करदें कि जब जब भीूड में रहता है तो हम अब देखिए आप जिसे यहां रीड है रीड रेड रेड अब चूंकि देखा रीड रेड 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 पीनों वही है आकर हम इसको मालिजिए जैसे सहाई क्रिया नहीं है रिया अगर इसको शेकंड हूर मांगते हैं यह माली यह सेकंड हार में है यह papast वार में प्रशन ऐसमें। लेकिन अगर इसको मानते हैं कि फर्स फार में है तो प्रेजंट इंडिफिंटेंस जो है पास्ट इंडिफिंटेंस अब यह है यह तो आप की उपर है कि इसको किस फार में मानते हो अब यह सेकंड फार मांगते हो तो यह प्रेजंट इंडिफिंटेंस में मांगते हैं तो अगर हम इसको मांग लेजिए इसको मांगते हैं सेकंड भार तो सेकंड भार अगर मालेंगे तो पास्ट इंडेफिंटेंस होई गया तो पास्ट इंडेफिंटेंस को हम पास्ट पर्फिंटेंस में बदलते हैं जिस तेंस में हमको बदलना है अब उपके सहाई क्रिया दिखी जाए अब उसके सहाई क्रिया अब जिसे उसका सहाई के नीक पास्ट पर हिट ये उसके सहाई की लिए है है और है यागे जो भी लिखी जाएगी ओ क्रिया के थर्ड फार लिखा जाए रीड रेड रेड इस पे लिख वही है र-e-a-d ये हमारा तीसरा नियम है जो दूसरा नियम हम बनाए है भाग पार्टू में देख लिजिएगा उसका हम दो इक जांकुर दे दिये अब देखिए नियम तीन तो नियम तीन क्या है नियम तीन है नियम तीन है जैसे ही सेड तो नियम गामा इनोजे गामा आर यो गोईं टू इसकूल आर यू गोईं टू इसकूल अब यहां यह प्रस्णवाचत का चिन लगेगा क्योंकि जब रिपोर्टेड स्पीच सहाइट क्रिया से सहाइट क्रिया क्या है डू डज डिड बिल सैल इज आर आयम वाज बेर, बिल भी, सैल भी, है, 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 बिल है, सैल है, है, बिल है, सैल है, यह हमारा सहाय क्रिया है, अगर यदि रिपोर्टेड स्पीच, अब देखी है, नियम तीन में क्या है, अब नियम तीन में देखिए, अब नियम तीन में क्या है, रिपोर्टेड स्पीच जो है यह सहाय क्रिया से प्रारंभ है, यनि की आर से प्रारंभ है, इज आर अयम से प्रारंभ हो, या हैज हैव हैड से प्रारंभ हो, या डू डज डिड से प्रारंभ हो, या बिल सैड से प्रारंभ हो, तो हम समय लेंगे सहाय क्रिया से प्रारंभ है, जब रिपोर्टेड स्पीज, सहाय क्रिया से प्रारम्ध हो तो हम क्या करते हैं ही सेड को आस्ट में बदर देते हैं सेड को आस्ट में बदर देते हैं और उसके आगे जो तू लिखा हुआ है इसको हम नहीं लिखते हैं अठू के आगे जो लिखा हुआ है इसको हम भी उतार लेते हैं अब बात आई, कि अब एक भी कामा इनोर्टेट कामा इ लिए हैं जहां हिया सहाई क्रिया प्रियू करेंगे, विम् Career, because is सहाई सेपरारम होगा तब हम कामा इनोर्टेट कामा सैंच टीक हर और ढय कि बाल आईए लिए यह पनाता और असामर्ण कामा करणे हैं कामा हटाने के लिए यह थो हम और यह को यह की भुविदर का रियोग परियुक लिए कि जाये की पुविदर का प्रियोग करें तो लिखा लुच लिन अब यह कामा इन्वोर्टेट कामा हटाने के लिए इफ का है ठीक कहई रहे हूं है कि हम देटका प्रयाग कर्ते थे जब इफरीजट कर्टास इब अगर अभु नी होग करतास अगर हम यह काश्च फरारम हुग तो तो सहाय एनी की रिपोर्टेट स्पीच सहाय क्रिया से प्रारम होगा तो हम कामा इनौर्टेट कामा उटाने के लिए इव का प्रेव करेंगे ना सही अगर रिपोर्टेट स्पीच सहाय क्रिया से प्रारम है तो कामा इनौर्टेट कामा रिदियों कता ही तो रूप करके चलेंगे कहां पर शीरे करता पर चलेंगे हट जाए तो सीधे हम चलेंगे कहां पर करता पर अब देखा हुआ करता लगाएए कूख सा पर्सन है तो हम पता लगाए तो यू की इसके परसना अब यह पता लगावा कि यू सेकंड परसना तो किसकी अनुसार बढ़ले अब हम सूत्र में 123 सब्सक्राइब कि देखेंगे इसमें की देखा दो जो है दो नीचे और दो का मतलब पर सबस्क्राइब करता वह सब्सक्राइब लंगे रिपोर्टिम अबजकों के उर्वाइब के आपजथ के अनसार यहनि की कर्म के अनसार civा यहां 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 यह दा सार। अगर यहां सेधुल सार यहां जबर देवाइब और नमलेंगे यहां आप जिक नहीं है तो यू की जगा पर आई होई है अगर अब जैसे हम वीडियो नंबर दो में पार्ट पू में हम बताए हैं अगर यह मी रहे अगर यह यह आई है तो आई हुजे अगर यह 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 आए निया दे बहाए तो यह यह तरस है यह यह कहने का मतला यादि रिपोर्टेड स्पीच का करता से कड़ परसन है तो उसको हम रिपोर्टिंग और विकिग आपजेक के अउसार ही बदलेंगे आप चलिए अगर इसाभी का कि अब यह देखें कौन सा जैसा कि हमने बताया है अगर जा रहें तीन मस्ट एक कौन हो एब क्रियम आएंग लाग हो तो वो है प्रिजंट कांटीनुस ट्रेंस आप देखिए कि प्रिजंट कांटीनुस ट्रेंस किसमें बबलेगा इसके अनुसार यह भी है कि प्रिजंट कांटीनुस को पास्ट कांटीनुस Ara Где से ही अगर यह बचल करते तो बोचन करते है बेर लिखेंगे अब यह आई अब आई जो है इसको अइज के साथ वाज का प्रेयोग होता है मेंसा यार रग लीजिएगा इसलिए इस लिए आयए ऑन होता है यह तीनों से को नहीं हो तो आई के आगे हम वाज ही लिखते हैं वाज में इक हिसा हो या यह करेंगे हम उतार लेंगे इसमें क्या होगा इंडारेक्ट में इसमें आप कुछार मार्क नहीं कर देगा अगर इसमें कहीं दिक्कत रही हो हम दूसरा वाद कि देते हैं देखिए दूसरा वाद कि है राम सेड़ टू मी कामा इनोटेट कामा हम यू गॉन तो स्कूल यहीं क्या तुम स्कूल जा चुके हो राम से तुमी राम मने राम सेड़ मने कहा तुमी मने मुझे राम ने मुझे से कहा है और से अगर सहाय परले लिखा हुआ तो उसका मतलब होता है क्या तुमें स्कूल जा चुके हो कि अगा पिसका लाइने क्षा बदलेंगी है को समझें बीडियो सुरूस से आखरी तक देखिए नारे संग बिलकुल इत आसान तरीकेifter एक एक नियम बताएंगे मिडिया की बीडियो सुरूस से आखरी तक दखी जैसे अब हम सब से पहले देखेंगे रिपोर के डिश्पीक हमारा किस्से प्रारंध है अब यह पता लावा कि हैव कहीं करता अगर करता हुए तो पिर नियम दूर लागे अगर हैव सहाय क्रिया होए तो नियम दीन लागे अब हम बखाएजी इज आर आइम वाज बेर बिल बी सैल भी हैव हैव हैड अडू ड़ ड़ डिड यह सहाय क्रिया है तो हैड यह सहाय क्रिया है तो सुनिए यदि रिपोर्टेडी स्पीच जो हम भोलते हैं इसको हम कापी पे नियम डाल करें लिव लेंगे क्या लिखेंगे कापी में नियम तीन में यदि रिपोर्टेडी स्पीच सहाय क्रिया से प्रारम हो तो सिड को टोड में बनद देते हैं और तिमोर्टू को हटा देते हैं उसके आगे वाले सब्द को उतार लेते हैं और कामा इंवर्टेड कामा हटाने के लिए यह भी हम हुईदार का प्रियों करते हैं बाकी वही पुराना नियम लगाते हैं बाकी वही पुराना नियम को मतलब कि करता पे चला करता देखा कौन पार सारट है फिर किस के अंसार चेंज होए करेंगे कि से तेंस में है फिर उस जो भी नियमारकता है कि ही जैसे हमने बता दिया कि यह सहाय क्रीया से प्रारम्धा है तो हम राम हम स्टेट को हम आस्ट में बदल देंगे और योटू को हटा देंगे उसके आगे वाले सब्द को उतार लेंगे कामा इनोर्टिट कामा हटाने के लिए हम इपका प्रयोग करेंगे मान लीजिए किसी निये पूछ लिया कहो करता है तो इनी रिपूर्टेट कामा हुटाने के लिए द्याग का प्रयोक के है लेकिन आज हमाय रिपोर्टेट इस्पीच के तो मतलब चेहरा बदर जुबाबा अब उसका इसे कि उसमें देखिए सहाई क्रिया से सुरूब है अगर इपोर्टेट स्पीच अगर सहाई क्रिया से प्रारम भाए तो हमेशा जान लेजिए कामा इनॉर्टेट कामा आदाने के इवर्ट रही प्रेयों करेंगे जाहिए प्रेयों कर दर्ग करिये जब कामा इनॉर्टेट कामा हड़ी है का उताई ही कहां चलेंगे सीधे रिपोर्टेट स्पीच के करता चांगा इस है क्लिकिया के आली निखा इस आए और देखा ने कियो निखन साफ परसलन है हमने देखा यू जो है वो सेकट परषन है अब हम सेकट परसन अगर इसको किसके अवसार बंदे इनके यह या एब गौर्टिंग वरग तो आरप जिप के अंसर में सद़ते हैं तो एहे हम नहों की जगा पर आई तो जब हमां करते रिपोर्टेड स्पीच करता बगल जाए अब देखा कि कौने के शंबाई अग जोने जोने वा सेंटेंस में है जा है लिखा हो अब क्रिया के फड़ भार लिखा हो वा प्रेजेंट पर फेक्ट जैसा कि हम पार्टू में बताएं अगर है जा है पिकाओ और क्र फर्टी क्रिटॖ फर्फेक्ट जो सब्सक्राइए् इसको बड़नाएं और मिल्समें में प्रेजेंट पर्फेक्टिंस को वाच पफेक्टिंसमें बणते मिस पाष्पर फर्फेक्टेंस अब है इन्हाइड पाजपर 허फिक्टीसका साहिक्या क्या है है इसका मतलब इसमें हम है लिख देंगे इसमें भी क्रियक फ़र्फार लगता है है इसलिए हम जौन कि तू कि स्कूल है अब यह कुश्चन मा घड़ यह तीसरा क्या है कि आई थे टू हा muit अलिए गाम आई उससे मार्ने उससे कहा इस से काहा मैंने उससे कहा दिद यू कुप फूद क्या तुमने बोजन पकाई तो कहने का मखला अब देखिए यहां से नारे संकठिन नहीं है लेकिन वीडियो हुआ सुरू से अखरे तक देखते रहे हमें एक एक पॉइंट हमताएंगे या दिनी कोर्टेड स्पीच किस से प्राव्बम है डीड से डीड है क्या सहाय क्या दू डू डज डिड बिल सैल है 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 बिल है सैल है और यहने की इजार आयम वाज दिया तो अब यह डिड क्या है यह सहाय क्रिया है जैसा कि हम यहां से बताते चले आ रहे हैं यदि रिपोर्टेड स्पीच का यदि रिपोर्टेड स्पीच सहाय क्रिया से प्रारंध हो तो हम क्या करते हैं आई सेड को आस्ड में बदब देते हैं और त्यो टू को हड़ा देते हैं उसकी आगे वाले सब्द को उतार लेते हैं कामा इनवर्टेड कामा हटाने के लिए आई यद इफका प्रियों करते हैं फिर बताएं है हर पार्ड में हमने बताया है कि जब कामा इनवर्डेड कामा हड या दृगजा अब देखा कि रिपोर्टेड स्पीच करता कावा है तो हम देखा देखे रिपोटेड श्वीज करता यूं आप देखा यू कौन सा परसाल है फिर हमने पता लगाया यूं जो है सेगरड परसंग निकला अगर यूं अगर सेगरड परसंग तो इसके अनसार बगला जाए तो हम इनी कि जब हम गए सूत्र में गए एक सब्सक्राइब के अंदर गए तो मतलब उसमें हमने क्या देखा कि यह रिपोर्टेट स्पीज का करता सेकंड पर सन है तो उसको हम रिपोर्टिंग वर्ब के आपजेट के अंसार करते हैं तो यहां रिपोर्टिंग वर्ब का सामने खकाया अगर यहीं होता है तो जिस में तो समय लेना कि सब्सक्राइब का इंदेफ technician है और कि पास्ट इंडेंश को किसमें पास्ट परफेक्डिंस में तो किसे इसको कोग्ड कोग्ड कर देंगे कोग्ड फूड देखें यह नियम तीन में नियम तीन में आप लोगों ने क्या देखा कि रिपोर्टेड स्पीच सहाय क्रिया से प्रारम हुआ था इसका मकलब हमको जानकारी हो गई कि जानकारी क्या हुई कि जब रिपोर्टेड स्पीच का इनी सहाय क्रिया से प्रारम होगा तो हम सेट को आस्ड में बदलेंगे और जो उसकी आगे तू लिखा रहेगा उसको नहीं लिखेंगे अटू के आगे जो लिखा रहेगा उसको हम उतार लेंगे जिवकत्यों और काम इसमें जो हम रूल वन से लगाते चले आ रहे हैं वहीं नियम लगाएंगे पसारते यह है कि डारिक में कोईश्चा मार लगेगा जब उसको हम चेंज कर देंगे लिखार में लगेगा अब हम आपको अगले वीडियो में मिलेंगे जय भारत जय हुए